अरे कृष्णा हम लोग आज शुमत भागवतम की तीसर स्कंद के ग्यार विद्ध है के 21 श्लोक से आगे पड़ेंगे आज प्रभुपाजी का तिरो भाव दिवस है तो एक भक्त बता रहे थे प्रभुपाजी को भागवतम कितनी प्री है इसार एवरी डे ओफरेंट शुदा प्रभुपाज क्यासे आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं घर में आपके पास गदा तो होगा ना सुने के लिए और बेड़ भी होगा प्रभुपाजी यहां रात दामोदन मंदिर में थे और बुखार था और उनके वह स्ट्रॉम एट समझते हैं आप लोग स्ट्रॉम मैट मत तरॉम में तरुम की तरुम बोल सकते हैं लेकिन जूट नहीं कि आ सकते हैं इसकाल जैसे आप प्रभपाद की घर में आपने देखियोंग इस तरह की वह तो बहुत मोटे हैं पतले वाले में सो रहे थे बुखार था एक कुछ ने स्ट्रॉम मैट इस तक दे तो उनके गौड ब्रदर आये कहें कि आपको बुखार है यह जाड़ा है आप गद्दा तो ले लिए सोने के लिए तो कहते मैं पाई-पाई का उप्योग पुस्तक वित्रन क्लेश भागवतन के लिए कर लिए कितना विश्वास कितना अद्भुथ रध्धा थी प्रवपाजी की भागवतन के उपर गुरु की पर प्रभू बता रहे थे कि परवपाद एक दिन को रात्में एक बिजय उठाए कहते क्या कर रहे है हो अब ये लिए कैसा परुरश्न है रात में एक बजय आ करेग इतना महत पूर्ड है श्री में धावतम का श्रवन करना आज एक भक्त आई थे नारत प्रव करें थे प्रवजी हमें तो भवान से ही प्रारतना है कि आपका विरिंदावन में अपना एक घर हो जाए अच्छी कामना है अपने घर में रहे हैं कुछ दिंग लग रहे हैं मेरा खर नहीं है तो मैं इस पर रिफ्लेट कर रहा था कि इससे ज्यादा अच्छा तो यह होगा ना कि हमारे हिर्दे रूपी घर में भगवान पर्मनेंट रसिडेंट बन जाए क्या कहते हैं जहां पर भी आप जाओगे तो भगवान आप व्रिंदावन में ही रहेंगे क्योंक सद्यो हृद्य वरुद्धतेत्र कृत भी सुस्रुष्ट भी तच्षनात जैसे एक ग्रहस्त अपने घर में रहता है क्यों रहता है क्योंकि आ सकते है उसमें ऐसे ही प्रेम रशनया ध्यतांगरी पद्मा भगवान भगवान के प्रेम हिर्दे में जागरित हो जाने के कारण भगवान का चरण भक्त के हिर्दे में ग्रशित हो जाता है और ये तभी से होना शुरू हो जाता है जिस दिन से भागवतम सुनना शुरू किया है जिस दिन भागवतम सुनने की इच्छा आई कि हम सुनेंगे कल वह अलग बात है कि सुनने का तो बाद में सुनने की इच्छा आने मातर से भगवान आ जाते हैं यह बिकम्स अटाश्ट टू पर्सुन हुज इंट्रस्ट इन भागवत्म सुनने की इच्छा करिए इतना ज्यादा यह अध्भूत क्रंथ भगवान ने अपना तेज रखा है सद्य तुरंथी सद्य अवरुद्ध तेत्र कृत भी सुष्ट भीष्ट चणा तो हमारे ले तो प्रभपार जी का प्रति एक मातर ओफरिंग है एक बात बहुत सुन्द देवशेक्ति माताची ने कही पहले अग्यण और उ सबदोच्भा और और अब वार्चुवल म्रदंग भी ago गया हैं को हीमर्चुवल ना यह कता जको वर्चुवल फ्रस्तूत कि जा राहा हैं और कि इतने ही लोग इस से प्रभावित हो जाते हैं और यह भी देखा जाता है कि पुष्ट के रखते हैं और रोक नहीं पड़ते हैं लेकिन वह उसको प्रपात बोलते हैं बॉम की तरह है लेकिन मैं काऊंगा कि यह जो कथाए हैं यह इंप्रुवाइजड एक्स्प्लोजिव डिवाइस हैं यह क्या ह होता है तो लोग ऐसे घर में भागवत रखते हैं तो बहुत बार लोग पढ़ते नहीं कि उतना रूची नहीं होती शब्दों में लेकिन जब सब लोग बैट करके चर्चा करते हैं तो वह इस लोग और अधिक आस्वादिनी हो जाते हैं मैं अगर ऐसे बैट करके बोलूं तो बोले का रहा है थो आपको कर Insurance आपको इसा नहीं है इतना सामर्थ नहीं है कि यह फमने लागेगे मैं आइसा ही बोल रहाए अगर व्रेको पागल के आ पिनाइसे बोल रहा है बोलरा अपनेसे हस रहा है हुआ नहीं, ऐसे मारे मित्र है, मित्र मंदली पड़ा परवार है गरस्ती में आगे तो बहुत-बड़ा परवार है कि हमारे परवार के सारी लोग सुनने आते हैं चुटी बहने हैं बढ़ी बहने हैं साब परवार, ताईचाची साब आगवा सुनते हैं What a wonderful family, is it not Krishna Sansa? कथा तो आज हम बड़ी सुंदर बात सुन रहे थे प्रवत्माजी चाहते थे कि इस कृष्ण भावना मृत का आंदोलन का प्रचारों होगा कैसे कौपरेशन से और अपता कौपरेशन कैसे होता है बड़ी सिंपल आप भी चाहों कि कृष्ण कहता हो और मैं भी चाहूं कृष आए और तो त्ह चला दे किनष्ट थो उसका काम कर रहे है तो दोनु लोगों को जब हल्वा खाना होगा तब हल्मात्छा बनेगा एक को खाना लедdepth poco प्रचावलेश नहीं होता और वह मैं हमें काम करना ही नहीं है और नहीं बार बार अपने जो भी सर खुजाता रहता हूं कि यह कैसे हमारे पास आ रहे हैं सब लोग इस अनिमाजिनेबल गुड फॉर्चुन चाट चाट कर भगवान भेज रहा है उन भकतों को जो भागवत में रूची रखते हैं विभा जैन माता जी मुझे मेसेज करी भागवतम का मुझे अपडेट नहीं आए ऐसा तो नहीं कि क्लास मुझसे मिस हो गई यह क्लास हो गई है क्लास हुए है हम लोग गीता पड़ रह बहुं कि कोई व्यक्टि अपने घर के खिड्की से बाहर जाक रहा है देख रहा कि क्या संकीरतना अंदोलन को गेती है और मुझे बचायगा आर्मना है यहां था हम लोग देख हहे लिरे लिट्टरल यहां वोक्तों को देख रहा है था खिड्की से देख रहु हूँ लोग बातचीत कर रहा है देवी देवताओ कितर है रही है वेरी हपी अगर आप लोग देखें लगता है लगता सब लोग जो है खिड़की से बैठे देख रहा है एक बक्त कार्च चलाते है विमान पर बैठे हो शुन रहे है समझें यह भागवत ही आपको एकदम स्थेर कर देगी भक्ति के अलावा और करना क्या है वह ऑप्शन ही डिलीट कर देती भागवतों ऑप्शन ही डिलीट कर देती है दिखता है कि सब कुछ बोरेंगे एकसेट कृष्ण कृष्ण कॉश्चनेस आज यह बातें बहुत सारी ब तव विक्रीड तम क्रिष्णान नाम पर्म मंगलम करन पीउ शमासाध्यत जनती अनिस प्रिहाम जना जो वेक्ति भगवान के कथा अपने कानों से रोज असवदन करता है तो वो सारी चाहें त्याग देता है घर परवार की आसकती त्याग देता है मोग्ष की इच्छ भी लेकिन कथा कि सुनने के इच्छ नहीं त्यागता तो बताइए फिर भगती कैसे त्याग देगा वो कथा अगर हम रोज सुनते रहें तो प्रभाव नहीं पड़ेगा मैं भी प्रैटिकल देख रहा हूं को अच्छी डॉक्टर मिले हमको उसकी प्रचार नहीं कर रहा है दो दिन में दो बार दो मिनट के लिए दो मैं थर्टी सगेंड लगता है दावा खाने में उसका प्रभाव दो दिन में आ गया आप समझे मेरी बात उसका प्रभाप पूरे दिन में आ रहा है इसेंस तो सुचे अगर हम रोज एक गंटा भागवत के संपर्क में रहेंगे और भागवत की ताके और नाम जब तो कितना परवर्तन आ जाएगा और परवर्तन ये आएगा कि आप अपने भक्ति की जीवन में कोई परवर्तन नही चाहेंगे यू वूल नॉट लाइक तो डिसपीर फ्रम भक्ति नॉट अट आल नॉट इविन फॉर सिंगल डे भक्ति भावति नेश्टि की कई बार हमको बग तक मेरा बड़े मेरा आशिरवाद तो आशिरवाद तो आशिरवाद तो आपके रोजी दिया जा रहा है ना भ अटाफोन भी था चक्रवर्ति बात शृदर समी बात के पास तो कुछ भी नहीं था हो तो सोच भी सकते हैं कैसे लिखे होंगे उसको ओ क्लम जो होती सुन इंक भी नहीं थी जिट नॉट कैसे तामरपत पर लिखते होंगे तो हमको ने आइडिया कैसे होता आइडिया जब हमको यह भी आइडिया नहीं है कि वह कितनी कटनाई से लिखते होंगे तो हम यह कैसे सोसच सकते है कि वो लिखना है वो कितना टफ होता होगा आप वो दिशलों पे क्या टीका लिखेंगे तो शास्त्रों के अंसार होने चाहिए, नयाये के अंसार होने ची सारा कुछ सब कुछ setting करके वह उन लों के लिए भी लिक रहा है हमारे से लों को समझ में आता है और उन लों के लिए भी लिक रहे है जो विद्वान है यानि उस टीका में गलती ना निकाल सके है और बहुत कम शब्दों में सारी बात कहनी है विचार कीजिए यानि कि उनका कितना फ्रेम कितना इंटेंस कितना इंटेंस डिजायर होगी भगवान को गुडगान करने की श्रीमत भागवत्म के टीकाओं के दर अनन्त अद्बुत ऐश्वर श्रीमत चतन महाप्रवगा कि हमन अध्यन्त तीवर चाहे कि श्रीमत भागवत्म का प्रचार पूरे विष्व में होना चाहिए तो अब हम लोग पढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर बात हो रही थी कि विदूर जी ने पूछा कि आपने मनुष्यों की और पितरों की और देवताओं की उमर के बारे में बताया तो अब वह लोग जो की कल्प से बाहर रहते हैं कल्प से बाहर रहने का मतलब है कि देखिए प्रति दिन ब्रह्मा जी के दिन में कल्प में स evangelical लोग तक सि Lifty होती है उसके उपर跟 क्रह नश्ट नहीं होते हैं तो उसके उपर की जो लोग रहते हैं वह उनकी आयु और ब्रढ़ार चीलिक ब्राबर होती है वे भी क्लिएर नहीं तो उनकी आयू को समझाने के लिए ये समझाना जरूरी है कि ब्रह्मा जी का दिन कितना लंबा होता उसी की क्रम में उसा बाते मैत्रे मुनी बोल रहे हैं तो यहां पर वो चार यूगों का वर्ण कर रहे थे और 21 श्लोक में आया था धर्म चतुष्पान मनुजान कृते समन वर्तते सएवान एवानिश धर्मेणा व्येती पादेन वर्धता तो यहां पर सनवाद देख लेते हैं एक बार है विदूर सत्य यूग में मानव जाती ने उच तथा पून रुप से धर्म के सिध्धानतों का पालन किया किन्तु अन यूगों में जियों जियों धर्म प्रविश्क पाता गया त्यों धर्म क्रमशा एक एक अंश घट्टा चला गया 4 3 2 1 अब हम लोग आगे पढ़ते है 21 में ओ इसका अनवार देख लेते हैं गरवड हो गया प्रत्यक यूग के पहले तता भाग बाद के संदिकाल जो कि कुछ सौ वर्षों के होते हैं जैसा कि पहले उले किया जा चुका है दक्ष जोतिर विदो के अंसार यूग संधिया या दो यूगों के संधिकाल कहलाते हैं इन अवदियों में सभी प्रकार के धार्म कारसमपन की जाते हैं बात यह थी कि यूग है यूग का शुरुवात वाला भाग संधिया और अंत वाला भाग संधिया श कहलाता है और जो साइवान येश्व धर्मेना व्यति पादे न वर्धता, धर्मस्च तुष्पान मनुजान कृते समनु वर्धते, साइवान येश्व धर्मेना व्यति पादे न वर्धता, धर्मस्च तुष्पान मनुजान कृते समनु वर्धते, साइवान येश्व धर्मेना व्यति पादे न वर्धता, धर्मस्च तुष्पान मनुजान कृते समनु वर्धते, साइवान येश्व धर्मेना व्यति पादे न वर्धता, हे विदुर, सत्युग में मानव जाती ने उच्च तथा पून रूप से धर्म के सिध्धान्तों का पालन किया, किन्तु अन युगों में जियोजों और धर्म प्रवेश पाता गया, त्योत्यों धर्म क्रमशा एक एक अर्श घटता गया, जरा याद करेंगे कि धर्म के चार सिधान्त हैं क्या, सत्य, धया, तपस्या और शौच, तो ये सत्य बचा है कल्युग में और एक एक करके सब सम आप्त होता जा रहा है, ठीक है, क्रिते यानि सत्य युग में चतुष पाद, पूरे चार विस्तार या पाद, यानि चारों चरण पर धर्म खड़ा था, धर्म की तुल्ला की गई थी एक बैल से प्रतमिसकन में, तो चारों पैरों पर धर्म खड़ा था, धर्म हमानुजा वर्दता धीरे-धीरे व्रिद्धी करता हुए अधर्मेना अनि अधर्म के प्रभाव से अन्येश्व व्ययती, त्रेता आधी अन्य युगों में धीरे-धीरे पतन को प्राप्त हुआ, समझेगा, धर्म नहीं बढ़ा, अधर्म बढ़ा, इसलिए धर्म एक-एक चरण से क कम होता चला गया, धर्म चतुष्पान मनुजान, मनिश्यों में धर्म चारों पैरों से कृते समनु वर्तते, कृत यानी सत्युग में समयक रूप से वर्तमान था, एक बात यहां सपस्ट है, कि धर्म की बात करेंगे, तो मनुष्यों की ही बात करेंगे, अहार निद्रा भय मैथु नम्चा समान मेतद पशुभी नराणाम धर्मो ही तेशाम अधिको विशेशो धर्मेण ही ना पशुभी समाना अहार निद्रा भय और मैथु नम्चा समान मेतद पशुभी नराणाम धर्मो ही तेशाम अधिको विशेशो धर्मेण ही ना पशुभ लेकिन धर्मो ही तेशाम अधिको विशेशो मनुश्यों में यह विशेश बात है और वो है धर्म ही धर्म ही मतलब अपार्ट फॉम देट नथिंग अधिक अधिको विशेशो दर्म ही ना पशुभी समाना इस वेरी इंट्रस्टिंग बात बहुत सिंपल है लेकिन वह पात है बहुत मुझे हिट करती है आप जाए कहीं पर भी प्रवपाजी चेताव नहीं देते हैं भक्तों को यह कर्मी लोगों को देख करके उनका अनुकर नहीं करना चाहिए उनके पास बहुत सारी चीज़ें है और क्या चीज मिसिंग है जो कि सबसे महतपूर्ण है और वह है धर्म की बुद्धी कुछ भी खाएंगे ना ऐसा लगता है कि सारे अंकल चिप्स उनके भोग लगा कर ही दिये जा रहे हैं कोई देख रहा है उसमें कि क्या वस्तु है कुछ भी बात नहीं नहीं consciousness of धर्म और इसी कारण से वह निश्य तुरुप से अगले जनम में पशु योनी को ही प्राप्त करेंगे आप सहमेत यह बात से धर्मे नहीं ना पशु भी समाना अगर धर्म से व्यक्ति हीन है तो वो पशु के ही समान है पशु जैसा नहीं है पशु ही है वेरी इमेजिंग अब आप यह बताईए बुरा नहीं माना मान लिजे कोई बंदर चट्डी पढडी पहन कर आगे टीशर्ट पहन करके आ जाए तो क्या कभी हम हीन भावना करते ह है कितना सुंदर टीशर्ट पहना है या कोई डॉगी तो किसी व्यक्ति के प्रति इस्पेशली भगतों की बात कर रहे है अगर आप हम यह सोचे मन में आए कि यह व्यक्ति बड़ा अच्छा है तो बस एक पहले चक कीजिएगा क्या कुछ धर्म का सैंस उसको है या नहीं है और अगर नहीं है तो फिर हम अपनी तुलना एक पशु से कर रहे हैं यह बुद्धी भरष्ट करने का बहुत आसान तरीका कि उन लोग से घुले मुले जो की वस्तता पशु के समाने आप कहेंगे आप ऐसा बात हैं क्यों बोल रहे हैं हम दिक्षित भक्तों के situation में देखत अनिमल सर्कल धर्मे नहीं ना पशुभी समाना यह बात आ गई धर्म की तुम्हें इस पर कह रहा हूं भक्तों को चारों चीजों का अवलंबन करना होता है तपस्या का दया का शौच का और सत्य का कैसे कैसे है किसी को पता है जो हम चार नियम पालन करते हैं अवस्त्री नहीं करना शराब नहीं पीना मास नहीं खाना और जुआ नहीं खेलना इस से चारों धर्म की जो पिलर है वह स्ट्रॉंग हो जाते हैं पता है कौन से कौन से देखिए पड़ा इजी है अवैज थ्री संग अगर वेक्ति त्यागता है तो उससे शौच यह पवत्तता उसके जीवन में रहती है ठीक मैप करते जाएगा बहुत इजी है अगर वह मास नहीं खाता है तो कौन से होगा दया इजी है अगर वह जुआ नहीं खेलता है तो क्या पुष्ट होगा सत्य और वह अगर शराब नहीं पीता है शराब मलब चाए वगर नहीं पीता है तब क्या हु तपस्या यह उसका पुष्ट होता है तो प्रहुपाजी इतना सुन्दर बात बता रहें देखिए सिंपल इन चार नीमों के द्वारा आप कहां है कहां है आप वापस आई श्लुक में धर्म चारों पैरों पे खड़ा था अग्रीट तो अब आपने समझा कि वह चार पैर कैसे पुष्ट होते हैं अवैस्तिरी संग नहीं करने से शराब और चाय आदे नहीं पीने से और जुआ नहीं खेलने से और मास नहीं खाने से तब कहां पहुँच गए सत्युग में पहुच गए अब आप बताईए कि ये चीज़ें आसान हो जाती हैं अब जब आप जब करते हो तो हमने सुना था ना कृते ये ध्यायते विष्णु त्रेता याम ये तो मखई द्वापरे परिचरिया याम कलव तद हरी किर्तनात सत्युग में जो लाखों लाखों साल तपस्या करने से मिलता जो प्रीता योग में करने से मिलता जिए वीग्रह के सेवत मिलता हुआ भग्वान के कीर्तन श्रमन कीर्तन से मिल जाता है तो मिल रहा है कि नहीं जब करना वह लोग्ध गाती कुछ imperial को और एक और बात यहां पकड़ दीजिए, कल यूग में विशेश शुरूप से सत्य बचा है अभी, अभी तो कल यूग शुरूपत नहीं हुआ, संध्या के समय है, तो सत्य को पकड़ के चलना है, तो वह आपको पता है, भवान का पसाद खाते हैं कि नहीं खाते हैं, वह आप को पता है हमारे सब्सक्राइब क्या करें वो बिस्कुट हम से रहा नहीं जा रहा है मैं क्या अनुमोदन करूं कि खाई यह ताकि आपका करव हमको भी लगता रहे अगर ऐसी इच्छा है भी किशी की भाई बिस्कुट खानेगी तो कम से रहे तो प्रसाद हो तो जब लेके चलो मिला दो इसका हमारा शास्तरी प्रमाड है हमारे पास कि अगर जो भॉझान है उसमें आप यह भगवान का प्रसाद मिलाते तो भाई प्रसाद ही हो जाता यह आ अगर कोई इंद्री सेम नहीं कर पा रहा है तो और वही सेव भवान को अरपन करके भाई भागवान के पास जाता है और अगर बच्पन से बच्चों को समझाए जा कि बेटा ये खाओ ये खाना चाहिए अच्छा है है भागवान का प्रसाद ग्रहन करना चाहिए तो वह बहुत अच्छा लग रहा है कि जो सत्यूग में धर्म के चार स्थम्भ थे उस वहीं लिया करके आपको रख दिया जाएगा अगर भागवान की भक्ति करते हैं स्पेशली हरे कृष्ण मंत्र का जब करते हैं और ये चार निमों का पालन करते हैं अब बताए चार निमों का पालन तपस्या लगेगा और वस्ता जो श्रवन किर्थन करता उनके तपस्या क्या उनके लिए तो यहीं जीवन होता यहीं करना इसमें इसे सो एजी आर यू अब आप प्राटिकल देख रहे हैं कि कैसे जो नाम आमने आप कभी से सोचे नहीं होंगे नहीं आप अमने भी सोचा नहीं इस तरह से तो इंट्रस्टिंग है यू लिव इन सत्यूगा नॉट इन द्वापर यूगा और वनी यूगा सव एव वही धर्म सव एव अन्येशू अधर्मेना अन्येशू मतलब अन्य यूगों में अर्थात त्रिता द्वापर और कल्यूग में अधर्मेना अधर्मेना वर्दता अधर्म के द्वारा अधर्म के बढ़ने के द्वारा व्यती पादेन अर्थात एक चरण से व्याय होता रहा अब सभी लोग इसमें असमान नहीं है जो भगवान की भक्ती कर रहे हैं नीमों का पालण कर रहे हैं वह कल यूग में होते हुए भी कल यूग में नहीं है जैसे अवां सुटाइस अराम से अंतिरिक्ष में भी अंतिरिक्ष में भी ले लेंगे अगर आपके पास स्पेस सूट होगा पहलन करके अंतिरिक्ष में कहीं भी घुमेंगे तो आपको ऑक्सीजन मिलेगी ही उसी प्रकार से भगवान का नाम चारण वक्ति करेगा श्मय भागवत्म का श्रवन करेगा तो ही इस इन कृष्णा सू आएंगे तो मुझे मिलावी देंगे मैंने पढ़ा है और मैंने कई बार कोट भी किया था अब यादनियार कहां से ही लिफ्ष इन सत्युगा अन वाइन और एक ही नाम बोलने से अनंत अनंत यग्यों का लाभ मिल रहा है ना एक करोड़ एक करोड़ अश्मेद यग भी जो की त्रिता यूग में कराए जाते थे वह भी एक बार नाम बोलने के ब्राबर नहीं है तो जो हरे कृष्णा हरे कृष्णा रिस्णा लेकिन बस एक बहुत बड़ी दिक्त का लिग की है क्या है कि एक बात भी लोगों को समझ में नहीं आती है एक बात भी हम तो बार बार इसको सोच करके खोश हो रहे हैं कि हम लोग केवल अपना empty time use कर रहे हैं मात्यजी लोग इस time आप लोग शायद serial देख रहे होते ना अरे मैं अभी की बात नहीं कर रहा हूं भक्ती में नहीं थे तब क्या करते थे तब देखते थे ना तो serial का time change करके भाग वह serial देख रहे हैं सुबह का time सू रहे थे 24 घंटे तो भक्ती कर भी नहीं रहे हैं मैं वड़ा simple सा discussion में आया था कि 9 to 5 job कीजिए और 5 to 9 कृष्णा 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 कर लेंगे तो 9 to 5 को प्रभावित करता भी नहीं है एक भाग तो हमको बोल रहे थे और हम उनको जब भी मैं ट्रावलिंग में जाता हूं और मेरे मन में मैं और चरणा का अस्पार्श करती हम यहblade कैसे करते हैं Krishnah consciousness कृष्णा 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 का बता है कि जब क्लास मों संथा रहता हूं को मज़िंग दंता करता मैं ड्रावलिंग स отв!! मैंने का मुझे तो बहुत फराग पढ़ता कि बिद्राविंग करना में सारे वायर्स हिल जाते हैं बट इस इंटेंसिटी इस शोज की श्रवन किर्टन के दारा वेक्ति एक्स्टरनली कहीं भी हो सकता है बाहर इमिरेटली ही कमस तो क्रिष्णा कॉंशिसनेस श्रमन किर्टन के दारा यह बिल्कुल अद्भुत प्रभाव है तो यह कहां रह रहे हैं उससे मतलब नहीं है आप किस एनर्जी से कनेक्टिट हैं उससे मतलब है श्रीधरी क्रतियुग में धर्म चतो श्पात अर्थात संपून रहता है चारों टांग रहती है त्रेता आदी यूगों में धर्म का एक एक चरण शीन होता है उसका कारण अधर्म की वृद्धी होती है यह यूगों का स्वरूप बतलाने के लिए कहा गया है जिससे कि मनुष्यों में संसार से विराग उत्पन हो जाए इस वर्णन का उद्धेश धर्म का संकोच करना नहीं है अब यह पॉइंट बड़ा द्भुत है जो मुझे समझ में आ रहा वो यह है कि देखिए व्यक्ति सोचे चाहां यह कल्यूग चला भाईया कल्यूग में बड़ी तीकत है यह वह न यह भी नहीं रहेगा once you start seeing it as something cyclic you become detached विचार कीज़ेगा अगर आपको दख रहा कि कोची cycle में आ रही है यह भी आ रही है कुछ दिन रहेगी फिर चली जाएगी तब आप डिटेश्ट हो जाते हैं आप उसे उतना धिक प्रभावित नहीं होते जैसे कि अब आप लोग जाड़े से कितना प्रभावित होना है ज करतें जड़ादा आगी जड़ाने की क्या नहीं रुक जाएगा बरसता अगए रे बरसता हां तो फोर दर घर में अंदर रहता है अचाता अलेगी अब भाग भुमेंगा जिन्मों coração पर आरता जाना होता है उसकी चर्शा बहुत जड़ा नहीं करते हैं अनलेस आशि कि जीनिये si59 होती हैं तो वक्ती का वैराग्य होता है जो जाकिल नहीं अन्भफ कर पाता वह सोच रहा है कि कल्योग पहली बायर आया समझे वहो है , जो लोग बार-बार कल्योग कल्योग करती हैं यह तो ऐसे चला है वेशला है फराब रहा है Pretty स customer Com Similar वार के खतम कर देंगे फिर नहीं लोग को इस्टॉल कर देंगे सारी वाइरस गाया और न्या सफ्टॉल कर देंगे खतम काने I hope I'm getting the message across very interesting लोगों को वहरा कि होना चाहिए सब्सक्राइक है और इस पर व्याविचार कर ले कि मैं शाष्वत जीव हूँ तो दुनिया में बहुत सारी चीज चलती रहेंगी वह सब breaking news ही होंगी because they generally report about something which is breaking nothing यहां यह तूट गया यह यह मर गया यह वह गया तो वहीं सब निवच चलती रहेंगे और उधर विक्ति ध्यान नहीं देगा अर्थात पूरी तरह से मनुष्यों द्वारा अनुकर्ण किया जाता था एक प्रश्ण हो सकता है कि पूरी तरह से धर्म का अनुसरण करते क्यों थे जो धर्म की रक्षा करता है, धर्म उसकी रक्षा करता है, इसका अर्थ समझते हैं, बड़ा मजदार अर्थ है, आप धर्म कर रहे हैं, और भगवान देख रहें अंदर बैटे कि धर्म कर रहा है, अब इसको धर्म के हिसाब से, इसका चालान धर्म के हिसाब से कटना चाहिए अगर वह ऐसे कहूं तो जैसे हम अभी हमको एक भक्त नॉइडा में छोड़ने के लिए रिषदार है मरे तो हम लोग उत्रे देखा पीछे जो है एक मैं जो समझा पीछे एक पुलिस वाला आज के लोग फोटो खीछते हैं वहां पर रुकना लाउड नहीं था मुझे लग रहा था पता निक्या हुआ तो धर्म के हिसाब से पूलिस के धर्म के हिसाब से उनको वहां पर गाड़ी नहीं खड़ी करने चाहिए थे और चलान कट गया तो यानि वह देख रहा है न अब यह लोग समझ रहे हैं चत्यों के लोग समझते हैं कि अच्छे समझते हैं कि धर्म करेंगे तो आज कुछ कष्ट अन्भव हो रहा है लेकिन इसका पूरुसकार बहुत ज़्यादा होगा आप बिल्कुल समझ रहे होंगे कि यह भावना इस समय कल्यूग में नितान तो लुप तो हो गई है आज मैं भगवान के लिए फल खरीद रहा था तो ऐसे हम को बोल नहीं रहे हैं हमको बड़ा अच्छा लगा एक अमरीका के ब्रह्म चारी थे मैं उनको नहीं जानता ते गौड़े वैशन ते लग और लाल कपड़े में थे तो बोले कि आप उमको देट दिर्वा सकते हैं तो मुझे लगा पहले कि शायद इंके पास कैश नहीं है ऐसा हो सकता हुआ हो तो अच्छी उसका विच्छी कारण बता था उससे पहले क्या हुआ था हम लोग मंदिर के सामने थे और मैं दूद ले रहा था तो वहां पर कैश ले रहा था ऑनलाइन नहीं ले रहा था एक माताजी खणी थी उनको पनीर चाहिए था तो उन्हेंने कहा कि हमारे पास ऑनलाइन हम नहीं करते हैं तो हमने का माताजी आप मैं कैश दे दूगा आप मुझे ऑनलाइन ट्रांसफर कर दीजा तो तुरंत उन्हें कर दिया और मालूम चला कि उपनीर सीधे डिटी किचिन में बनने ले जा रहा था था और वास तो लोट्री खुल गई ना वेस्टिवल टाइम और हमें सहायता करने को बिल गया यद्धिपी अमने एक रुपे कभी खर्च नहीं किया लेकिन क्योंकि मैंने सहायता करी और शी नीडिट इमिरेटली अड़ टाइम उस ताइम वो डेटीकेशन में रहेंगे तो पैसा वसा नहीं लेक्या थी मैं इसकी देखो थोड़ा सा बात धर्म समझ जाए कि करने वाले को पिरिणा देने वाले को सहायता करने वाले को बराबर अपने बिलता है अमने का तो भगवान तो लोटरी खुलवा दी और इसके पीछी वेदवाद नी ने कहा रहें आस चल रहा है दूद ले लिजिए त मुझाता रही है और मुझाता रही तो उनकी सहायता नहीं करता आप करेंगे सब लौकिक बात नहीं है धर्म का सेंस होना चाहिए ये मैं समझ गया था बात में समझा गए एक मेरे के बाद समझा कि ये पनीर तो भगवान के लिए जा रहा है एक डिर्क्ली डेटी के जिन के लिए लेके जा रही थे आज फेस्टिवल है तो भवान के लिए कुछ बन रहा होगा यह सेंस आपने डवलप करना है कि कोई व्यक्ति अगर भक्ति कर रहा है तो उसकी साहता गरम कर सकें तो उसकी सारा पुर्न आपके अकाउंट में जा रहा है आपके सौला माला और दूस मुझे लगा कि वह online payment की बात करना करते हैं नहीं मेरे पास पैसे ही नहीं अब दिलवा देजिए समाहु I felt him very nice एक तो विदेशी थे और लग रही थे यह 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 लालकपडा नहीं पहन रहा है तो जन्विन ठीक लिए फिल्म नहीं के जब आद देही रहा है प्रपाजी कुछ और करते हैं और क्या चाहिए पपीता नहीं करें कितना मांगेगा मैं सुचा था कि दुचार किलो मांगेगा एक पपीता मांगा he was so honest कि उसकी जो आफशक्ताती उतना ही मांगा उसने I could see that dharma sense यह नहीं बोला था कि आप पांच किलो अपना दिलवा देजी नहीं एक अपीता दिलवा दिजी और कि देट से दिलवा दिजी I was very happy please try to see this sense of dharma क्या में तो याद एक रहस्त मतला दान करताव है whatever जो भी हमारे शमता है I was very I was very happy giving it different context अगर यह बोलन चाहता हूं आप देखना जितनी बार आप धर्म का अनुशीन करेंगे आप सुखी ही होंगे और जहां धर्म की करने काटें क्या कर्ने काट सुनते ना cutting the corners होगा हम लोग सुखी नहीं अंभव करेंगे धर्म रख्षती रख्षता वेरी वेरी नाइस इसलिए वह क्योंकि पुरी तरह सचेत थे इसलिए वह corner cut नहीं करते थे चोटी सी कहानी बताऊंगा समय तो कम है बड़ी मुझजदार कहानी है एक कहानी ये थी कि दो भाई राजा के पास जगड़ने के लिए आए जगड़ा कर रहे थे राजा के पास आए और उन्हें कहा कि कुछ खेत का बटवारा था तो जो बड़ा section था बड़ा भाई बोलत नहीं बड़ा section तुम्हारा पापा तुम्हार ने छोड़के गए चोटा वाला बोलत नहीं तुम्हार ने छोड़के गए तो ये मलब द्वापर युग की बात थे कि लोग सही हिस्सा लेना चाहते थे और सुना मैं सुना दर बक्तों से कि इसी ब प्रपाजी सुना है लेक्चर में प्रपाद कह रहे हैं कि व्यक्ति जानता था जानता था कुछ प्रपाजी के समय में कि अगर मैंने आप से पांच रुपे लिया है और उसका सदुपयोग नहीं किया तो मुझे वह कई गुना वापस देना पड़ेगा तो उस पर प्रपा प्रपाजी किसी से उधार लिये और वह लेकर के मर गए तो वह जाकर के बाद मैं उस क्या कह सकते हैं उसको सेट को बोला कि मेरे पिता जी मर गए और आपका पैसा देना था मैं आपका पैसा दे रहा हूं और सोचिए कि वह सेट क्या बोला होगा यू केन नाट क्यस सेट न क vit pare नहीं कार्द कि आपको ऐसे पैसे दे के और और जरूर दिया घर रस करते हैं। कि करते हैं, थो मैं। विट को बोला था कि कोई मुझसे चीपीं करीनी सकता, तुम मुझसे Trustees dal 17 आगर हुआ मेरा, थो मैं बहुत देना हटागा। क्या कर सकते हैं, they don't have any conception, obviously we can't be foolish, but धर्म का conception बहुत जबरदस्त है, बहुत जबरदस्त है, इसलिए हमें कोई धन देता है, तो हम कभी नहीं कहते हैं, भगवान को देने के बहुत सारे options है मेरे पास, indiscriminate option, खुप सारे दे सकते हैं, खुप सारे दे सकते हैं, और दुसरी बात यह कि अगर वह मुझको नहीं देगा, तो देगा किसको, अपने बेटे को देगा, अपनी ताई को देगा, अपनी चाची को देगा, जाके समोसे खाएगी, वह और कुछ नहीं कर किया है कि नहीं, तो वहाँ भी सो कुछ लावड़ी होने वाला, अग्रीट, कोई 500 रुपे भी दे रहा है, तो मुझे अगर नहीं दे रहा है, किसी बात को नहीं देगा, तो समोसे पर खर्च होगा कि नहीं होगा, और वही चुज़ा भगवान को अर्पर कर देंगे, तो बहुत बला लाव जाता है, this is very amazing, धर्म रक्षत, इसलिए धर्म की रक्षा करते हैं कि धर्म का सेंस खूब एक्टिवेटेट था, एक सिंपल सी बात विचार कीजिए, कहीं कोई फंड हो जहां आपको 25% assured returns मिलते हूं, assured समझते हैं, मतलब पैसा डूबेगा नहीं, और वह आएगा ही आपके पास, तो मेरे कास से सब लोग SIP खोल देंगे ना, कि चाचार पांच पास जार हजार रुपे जमा करते हैं, वहाँ पैसा बढ़ेगा, पैसा बढ़ेगा, तो वहाँ बहुत विश्वास है, कि पैसा बढ़ेगा, है ना, तो अगर सोचे, डबल आने लगे, तबल हंडड़ पसंट ना, डबल मींस हंडड़ पसंट और वह भी उस वेक्ति के लिए जो आधा क्वालिफाइट ब्रामन है, और जो भक्त है, उनको देंगे, तो कितना वापस आएगा, तो अगर ये विश्वास होगा, तब ना सोचेगा, तो अरे प्रोवजी अगले जन्नम का कौन सोच रहे हो, इस जन्नम की पैसे को बढ़ाने के बारे में सोच रहे हो, इस जन्नम की पैसे को बढ़ाने के बारे में सोच रहे हो, इस जन्नम का पैसा अगले जन्नम में तो काम नहीं आएगा, तो ठीक, इस जन्नम के बारे में भूल भी तो मत जाईए, ये सारी बातों का स संबंध किस से है धर्म से है मैं एक व्यक्ति को बोल रहा था उनके पिता जी उनको एक करोड़ का दहेज देने वाले है और री प्लान डेकिन शादी तो हो शादी नहीं हो रही ताव समझे अब वो प्लीज वो बुरा नहीं मानेंगे अब सब्सक्राइब कर रहे थे 34 की हो ग अब फिर उसके बाद उनका स्वास्ती भी खराब रहता है उनका देखी किस प्रकार से कर्म होता है पैसा होने के बाद ही वेक्ति बिमार रहता है तो वेक्ति को इस जीवन में समझ करके धर्म करते ही रहना चाहिए तब से बड़ा धर्म क्या है किसी को भी किसी भक्त को वि गुंदम जबर्दस्त तरह से बरसात होगे तो हम इसमें कुछ कहाना चाहरे है शाद इसीच लोग को ले पाएंगे हम धर्म के बारे बोले थे हमको बहुत अच्छा लग रहा है एक और बात बहुत अच्छी आद आ रही है प्रभू की मुकंदत प्रूप कहरे थे कि लểu यह पुरूप के धर्म किमसर बतार रहे हैं इससे विक्ति का शुद्ध होता है और जब विक्ति का हुरुदत सची मात्रा में शुद्ध होता है तब इसकी गदर्ब हो होती है कि मैं कौन हूँ मैं इस जीवन में इस शरीर में सुखी नहीं हूँ बहुत एक समसाधन खटे करके में सुखी नहीं हो रहा हूं यह सब धर्म के संबादन से बिल्कुल क्लियरली विक्ति को समझ पाने लगता है तो इस से बातों के बारे में सत्यूग की लोग बिल्कुल अवेर थे इसलिए चारों का पालन करते थे कहीं से कुछ लीकेज नहीं होने देते अन्य त्रिता आधी युगों में अधर्म की एक एक पात की विरिद्धी होने से धर्म का अर्थात सत्यूग में तप शौच दया और क्षमा ये चारों धर्म पूरी तरह से मनिश्यों में विद्धिमान थे त्रिता आधी युगों में अधर्म की विरिद्धी से के कारण क्रमशा धर्म का एक एक पात घटता गया समझे आप इसका तो पस्या नहीं भी करेंगे त तो क्या फरक पड़ता है अब एक बज़े तक अगर सोता रहे और छह मेहनी में एक बार स्नान करे तू भी क्या दिक्कत है क्या लोग इस तरह बिलकुल मूँ भठो करके नहीं बोलते कि कुट्टा बन जाएंगे तो क्या फरक पड़ेगा यानि कि धर्म के प्रती इंडिफ अधर्म के प्रती रुची बढ़ रही है और धर्म ये नहीं करेंगे एक टांग पर खड़े रह लेंगे क्या फरक पड़ता है क्या आप इसको देख पा रहे हो चलता है शादी की क्या जूरत है लिविन चलता है चल रहा है नाजकर तो वाट इस पॉइंट आप प्रक्टि को मतला इसलिए मानने की बाते हैं मानो तो गंगा मानो तो पाणी अरे वाई तुम अ ब्रमा जी हो गए हो जहर को भी बुल दोगे कि मानो तो जहर मानो तो पानी from dependent की की दवा भी ऐसे को आने करका पर के सब डिस रिस्पेक्ट डबलब हो गया लोगों ऑन यह तो किसी रिश्या ने लिख दिये लिख दी तो तुमको कैसे पता चला की रिश्या ने लिखती है मुझे याद है कि भरतभून में एक बुड़ा मिल गया आमको कहें यह तो किसी इंसनन ने लिखी है गीता तो मैं उनको simple बोला कि क्या पहले बात बताईए कि क्या प्रमाण है कि आप इंसान ने लिखी है और दूसरी बात क्या देवताओं की लिखी किताब ही पढ़ते हैं आप आस तो जितनी भी अगबार पढ़े हैं वो देवताओं ने लिखी है घरम हो गए वो बताईए आप लो की दिखत येänder कि तुम्हें भगवान से दिखकत है इंसान से कोई दिखकत नहीं है घरमीर देवताओं की दाभ में आज तक एक एक अंश करके घट दे गए, दूसरे शब्दों में संप्रती एक अंश धर्म है और तीन अंश अधर्म, संप्रती मतलब आज के युग में, इसलिए युग में लोग अधिक सुखी नहीं हैं, इसी की व्याख्या में कर रहा था, धर्म, रक्षती, रक्षता, आप दूसरे को सुख दोगे, तो सुख कई गुना घूम करके आएगा, तुम एक पपीता दोगे, वो पचास पपीता देगा, like that, if you help one person to become healthy, you will become more healthy, इस वेरी वेरी नाइस कंसेप्ट, इस वाइट लुक्रेटिव और लगता है, आप देख लेना कि दूसरों को जो हम देते हैं, वह घूम करके हमारे पास आता है, इसलिए बड़ी अच्छी चीज है, विद्या देना, जितना विद्या देंगी, दूसरों को उतना ही विद्या घूम करके आपके बास वापस आएगे, और ये तो हम भक्तों को देने का प्रयास करना है, तो बहुत बड़ी है, एक बहुत बड़ी सिक्षा इस ग्रहन से ग्रहन कर रहे है, अगर विक्ति भगवान की भक्ती कर रहा है, भगवान का नाम चारन कर रहा है, एक और चारों नीमों को पालन कर रहा है, तो वो कहां रह रहा है, वो सत्यूग में ही रह रहा है, वो मान धर्म है कोई प्रश्ण तो होगा नहीं मैं समझ रहा हूं की बाते समझ में आ रही है एक भक्त कुछ क्या रहा है यह सवाल कई बार आता है कि बच्चे हैं रास्ते में जिद करते हैं चिप्स एक से ट्रक लिए इसका कैसी रेप्लाई करें आप तो रेप्लाई मत कीजिए आपको क्या चिंता है आपके तो बच्चे नहीं है ना नहोंगे बवान ना करें कभी हो तो आपकी बच्चे है नहीं तो आपको क्या चिंता जिनकी है वो सोचे क्या करना है क्या कर सकते बच्चे को पैदा करने से पहले पूछा नहीं था कि तुम चिप्स काओगे कि क्या जितना किया सके अभी हमको दवा खारेवाद काम करने की लेकिन हमने मन में मान लिए कि पॉपकॉर्ण से कुछ नहीं होता है थोड़ा से पॉपकॉर्ण से कुछ नहीं होता है तो आज हमने चैट GBT को पूछा अगर दस की रेटिंग लिया जाए वन सिलेकर टेंथ तो राजमा किस लेवल पे आता है राजमा डॉट्टर सामने मना किया आठ अचा ओड़त की दाल क अब बंद करना पड़ा तो जब किसी विक्ति का सेंस डेवल अब होगा तो श्विकार कर लेगा उस्वस्त होना चाहता है कि नहीं होना चाहता है अचा वह जिसको राजमा पसंद हो वह बुरा ना मानेगा लेकिन ऐसा है it is very difficult to digest and very bad for health छोड़ो ना छोड़ो आपकी लेकिन आप उसके ingredients को देखेंगे कि हमको हम इमानदारी की बात बोल रहा है हमको पंच कर्मा में जवरस्ती खाना पड़ा था हो तो देख करके हम हिल गए ते पाम ओयल बनाते हैं पाम ओयल बनाते हैं और वो चिप्स तो तलते ही हैं पतन क्या करते होंगे इसमें क्या मसाल बच्चों से प्रेम करते हैं तभी चिप्स खिलाते हैं तो प्रेम करते हैं घर में पाम ओयल की पूरी मनाते हैं आप लो कभी सोच है कभी सपना आया कि पाम ओयल की पूरी च्छन रही है और वो लोग तो वो दो आपके बच्चों से प्रेम नहीं करते हैं वो अपने नोट बच्चा अभी रो ले और चिप्स ना खिलाया जाए और यह बच्चा आगे जाकर करके जिंद्गी रोता ही रहे अंटरसंट खाने के वैसे वैसे पंच कर्म है तो बाद में करा देना कोई दिक्त नहीं है तो यह सब चीजे हैं अपने घर में कुछ बना लीजिए बड़े ब अब जैसे एक्जामपल आए पूछा जा रहा तो मैं उतारन दारन दे रहा हूं श्रीला भक्ति सिधान से ठागर जी कितने साल के थे मैं समझता हूं चार साल के थे बहुत छोटे थे और उनके घर में मैंगो आये तो बच्चा ने मैंगो ले लिए तो उनके पिता जी तब तो बच्चे मैं एकदम आपको बलकुल छियर बात बता रहा हूं आप सभी लोंका अंभा होगा कि जब आप लोग दुनिया को बच्चक में देखा कर दे तो ऐसे दीखते थे न सब कुछ सब कुछ बड़ा बड़ा दिखता था, सब कुछ नया नया दिखता था, सब लोग याद आ रहा है बच्पन में, वो बैक टांग के जाते थे इनो, ऐसे करके देख रहे थे, तो आप उने बच्चे को क्या दिखा रहे हैं ऐसे, मुझे याद है कि बच्पन में मेरी माने बड़ा बड़ा चीज़े, इस बात को नाम भी दे रहा हूं, नाम भी दे रहा है, नाम नाम भी दे रहा हूं, आज के नाम भूल जारा हो सबके, राम अवतार नाम है क्या नाम है अनका है, रगुपती प्रभु और पाता जी का नाम भूल रहा हूं, तो बोले कि भक्ती में आने से पहले भी वो कभी भी होटल में नहीं खाए, क्योंकि माता जी बहुत अच्छा खाना बनाती, इस वाइजिंग, इस नोट अमेजिक, कभी पूरा जीवन बीद गया, मैं था पचास रिटार्मेंट के बाद आये हैं भक्ती में, आपर 58, तो कभी भी होटल में नहीं खई, माताजी ब्रिलियंट खाना बनाती है, बहुत अच्छा खाना बनाती है, तब खाना घर का इतना अ चाहिए कि बहर बचलों खाई नहीं, हमें अच्छे से याद है कि मेरी मां दिवाली के समय वो घिस-खिस के चाब, आप लोगो की मां भी करती होंगे, आलू जो है, आलू के चिप्स बनाती थी, सावदाने के चिप्स बनती थी और बाहर से कुछ नहीं आता, सब घर में बन खाखा करके आप सो पीडियों का अधार कर दोगे, किवल खाखा करके, किवल प्रसाद ग्रहन करने से विक्ति माय से मुक्त हो जाएगा, तो अब बताए क्यों अंकल चिप्स खिला जाए, पापा पापा चिप्स खिलाने चाहिए, क्रिष्ण क्रिष्ट खा लें, वह खाना चाहिए, तो बाकी अब आरस करना चाहिए, तो अलग बात है, ओके, हरे क्रिष्णा विल स्टाप एर ना, शीड़ प्रभुपाद की जाए, शीमिल भागवतम की जाए, निताए गो, प्रभुपान ले,